70 नंबर का है मेरे ख्याल से प्रैक्टिकल, तो मैंने उसकी कोई प्रिपरेशन नहीं की।
तो तुम मुझे नहीं जानते। नहीं जानता।
का प्रैक्टिकल है, सारे गामा करना है हमने।
सारे गामा पादा नि
गरे सा। Hey guys, welcome back my another vlog, welcome back my channel. तो कैसे हो आप सभी लोग यार? आज के व्लॉग की शुरुआत सीधे हो रही है हमारे 10:30 बजे से। सुबह सुबह तो मैं निकला था ऑफिस की ओर, लेकिन ऑफिस में ही मुझे सीधा कॉल आ गया मेरे एक दोस्त का कि आज है प्रैक्टिकल, और मैं एकदम अचंभे में पड़ गया कि आज प्रैक्टिकल कैसे है। मुझे ना कोई कॉल आया ना कोई नोटिफिकेशन आई ग्रुप में, और मैंने जब अपना व्हाट्सएप खोल के देखा तो क्या निकला कि मैं तो ग्रुप में ही ज्वाइन नहीं हूँ। मतलब ऐसा है कि पहले मेरे पास दूसरी सिम हुआ करती थी, उसमें मैं ज्वाइन था ग्रुप में, लेकिन मैंने न्यू सिम ले ली थी, उसमें मैं ज्वाइन नहीं हूँ। एंड आज मुझे बीच ऑफिस में ही 10 बजे छोड़ के आना पड़ रहा है। एंड अब मैं पैदल चला हुआ हूँ कॉलेज की ओर। तो नहीं हमारा कॉलेज यहाँ से सिर्फ 4-5 किलोमीटर दूर ही है कॉलेज, तो अभी 1-1.5 किलोमीटर तो मैं पैदल चला हुआ हूँ। तो आज मौसम भी यार कल शाम से ही बहुत ख़राब था एंड सब कुछ यहाँ गीला गीला है। एंड मैं साथ में छतरी लेकर चला हुआ हूँ क्योंकि बारिश कभी भी हो सकती है। एंड लिफ्ट मुझे अभी यहाँ मिल नहीं रही, गाड़ियाँ बहुत कम चल रही है आज यहाँ पे। बस यार चले भाई, अब चलते हैं। अब 11 11:30 जब भी हम पहुँचेंगे। एंड आज प्रैक्टिकल मैंने तो कोई प्रिपरेशन भी नहीं की, हमारे 70 नंबर का है मेरे ख्याल से प्रैक्टिकल, तो मैंने उसकी कोई प्रिपरेशन नहीं की।
तो तुम मुझे नहीं जानते। नहीं जानता हूं। इसका मतलब तुमने इससे पहले मुझे कभी नहीं देखा। बोला ना, कभी नहीं देखा है। यस साला, ये बहुत ही खतरनाक, इसके जैसा झूठा और मक्कार इंसान मैंने जिंदगी में नहीं देखा।
तो चलिए यार देते हैं प्रैक्टिकल, लेकिन इतना मुश्किल प्रैक्टिकल भी नहीं है, म्यूज़िक का प्रैक्टिकल है, सारे गामा करना है हमने।
सारे गामा पादा नि सा, सारे गामा पादा नि सा, सारे गामा।
यार ऐसा हो गया कि बारिश भी लगनी शुरू हो गई अभी इधर पे तो, लेकिन कोई बात नहीं, मैं आज छतरी लाया हूँ। लेकिन जैसे बारिश हुई है तो मौसम बिल्कुल ही अच्छा यार एंड साफ़ है। आप आगे भी देख रहे होगे, यहाँ अभी मैं जंगला जंगल, यहाँ जंगल ही जंगल है ऊपर नीचे एंड बीच में मैं इधर। एंड चले हुए हम तो चलते यार। पीठ में बैग भी है हमारे, इसमें ज़्यादा नहीं खाना लाता हूँ जैसे मैं, वही है। एंड किताबें थी एक दो। अभी मैं इधर शिवालिक वैली तक पहुंच चुका हूँ एंड यहाँ पे ये होटल बन रहा है एंड दूसरे होटल का कंस्ट्रक्शन इधर पे नीचे चला हुआ है। एंड ये शिवालिक रिजॉर्ट है इधर पे।
एंड मौसम की बात करें तो मौसम आज बहुत ही ख़राब था सुबह से लेकर ही।
तो अभी मैं कॉलेज पहुंच चुका हूं एंड अब एक एक नंबर यहां आता जा रहा है एंड एक एक का अपना प्रैक्टिकल देता जा रहा है। तो यहाँ पे कुछ सुर छेड़े जा रहे थे कि हमें सुर अच्छे से आते कि नहीं आते।
नी धा नी धा पा
म प म प ध
म ग रे
ग रे सा।
Once more. दा नी दा रे ग म म प म प ध प ध नी ध नी सा सा नी दा प ध प म प म ग ग म प।
म ग रे
ग रे बोल तो मैं भी गया था अंदर, मैम ने बताया, मतलब पूरा ही भूल गया, बोलूं क्या आता वो
तो क्या मैं
उसके बाद अलग, उसके बाद क्या था हमारा?
सारे गामा।
इसका आज राग यमन
नहीं, तीन ताल, तीन ताल।
तीन
तीन ताल बजाओ।
तीन था
तीन ताल बजाना क्यों गाना है पहले परिचय देना उसका।
दा दिन क्या पूछे?
तीन ताल
करो।
तीन ताल में ऐसा है कि
तबले की गत्यंत परिचित ताल है ये इसमें
हाँ,
ना दा तीन।
धा धी ना धा ती ना धा धी ना धा ती ना।
धा दी ना धा तीना।
अच्छा, इसमें ऐसे करना है, दा दी ना दा तीन,
हाँ, फिर तजु उसके बाद धा।
<laughs> तो क्या है?
दा दी ना दा तीना, दा दी ना दा तीना, दा दी ना दा तीना।
दादी ना दा तीना दादा तीना धा।
धा ती ना धा धा धी ना धा धा धी ना धा ती ना धा ती ना धा ती ना।
वाह।
उसके बाद दा दिन दा, दा क्या था? दा दिन दा, दा दिन दा, दा तीन ता, ता तीन ता क्या?
अरे ये गाता विश्व यार बड़ा।
कौन सा बोले?
तो यार अभी शाम के बज रहे हैं 5:30 एंड देख सकते हैं आप आज मौसम बहुत ही खतरनाक, मतलब बहुत ही अच्छा होने वाला है। एंड सनसेट भी देख सकते हैं आप। एंड देखिए धुंधी चारों तरफ। यार हिमाचल में ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है जो तो हिमाचल में, हिमाचल को ऐसे ही स्वर्ग नहीं कहा जाता है। तो आज देख ही लो आप क्या मौसम बना हुआ है, स्वर्ग जैसे, स्वर्ग से कम भी नहीं है हिमाचल। कभी कोई बाहर से मेरी वीडियोस देखता है तो आइए कभी विजिट कीजिए हिमाचल, घुमाते आपको हिमाचल भी। ये देखिए चारों तरफ आजकल शाम से ही बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे बारिश हो रही है, लेकिन मौसम बहुत ही अच्छा बना हुआ है। धुंध एंड धूप देखिए पार, सूर्य देवता जी हमारे बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं। एंड ये हमारा घर रहा, बहुत ही अच्छा अच्छा है। लेकिन बारिश में मैं ज़्यादा बना नहीं पा रहा हूँ व्लॉग क्योंकि फ़ोन गीला हो सकता है। यहाँ दिख रहा होगा कैसे मैंने पकड़ा हुआ है फ़ोन, गीला ना हो जाए। ये
तो इस व्लॉग में तो यार दोस्तों इतना ही, मिलते क्योंकि अगले व्लॉग में बारिश भी हो रही है और मौसम भी बहुत ही अच्छा बना हुआ है। तो मिलते हैं यार दोस्तों अगले व्लॉग में, तब तक के लिए thank you and bye bye. मिलते हैं अगले व्लॉग में। अगर चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। तो मिलते हैं यार दोस्तों अगले व्लॉग में, तब तक के लिए thank you and bye bye.